हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हो NEW ERA PAATHSHALA EDUCATION और हमारा जो थ्री डायमेंशनल GEOMETRY चल रहा था टॉपिक, उसी को आगे कंटिन्यू करेंगे। तो ये देखो थ्री डायमेंशनल GEOMETRY, लेकिन हमने क्या-क्या पढ़ चुका था एक बार उसे देख लेते हैं। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि डायरेक्शनल कोसाइन, ठीक है, डायरेक्शनल कोसाइन से पहले मैंने आपको बता दिया था कि हमारे पास जो है थ्री डायमेंशनल GEOMETRY जब आती है तो उसमें हमारे पास पहले जो आपने देखा होगा तो वो एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस हुआ करती थी, ठीक है। लेकिन अब आपके पास क्या आ गया, एक, एक एक्सिस और ऐड हो गई है, वो है जेड एक्सिस। क्लियर हो गया। अच्छा, इसके साथ साथ मैंने आपको बताया था कि हमारे पास जो है एंगल आते हैं, डायरेक्शनल एंगल आते हैं, वो कौन से हैं, जिसे मैंने बताया था ये था आपके पास अल्फा, फिर ये था बीटा और फिर ये था गामा, ठीक है। तीन चीज़ें ये बताई थी मैंने आपको। इसके साथ साथ आपको बताया था मैंने कि हमारे पास जो है डायरेक्शनल कोसाइन कौन से थे, तो डायरेक्शनल कोसाइन आपको बताया था कॉस अल्फा, कॉस बीटा और कॉस गामा जो होगा वो डायरेक्शनल कोसाइन होगा, ठीक है। और डायरेक्शनल कोसाइन में आपके पास क्या है, जैसे, अ, एल जो है उसको हमने, अ, सॉरी कॉस अल्फा जो है उसको एल से रिप्रेजेंट करते हैं या डिनोट करते हैं, कॉस बीटा जो है उसे एम से डिनोट करते हैं और कॉस गामा है उसको एन से डिनोट करते हैं। क्लियर हो गया, इतनी बात भी अपनी हो चुकी थी। इसके साथ साथ मैंने बताया था आपको कि कुछ एंगल सप्लीमेंट्री एंगल्स होते होंगे इसके अलावा, तो वो कौन से होते हैं। देखिए अगर मैंने इसको अल्फा लिया, देखिए इसको अगर मैं अल्फा लेती हूँ तो इसका बचा हुआ पोर्शन क्या था, पाई माइनस अल्फा, ठीक है। इसी तरह से अगर ये बीटा है तो ये पूरा कितना हो जाएगा, पाई माइनस बीटा, और अगर ये गामा होगा तो ये कौन सा होगा सप्लीमेंट्री एंगल, पाई माइनस जो है गामा। क्लियर हुआ। तो ये सप्लीमेंट्री एंगल्स थे जो पाई माइनस समथिंग थे, ठीक है। तो अब इसके बाद हमारे पास क्या है, ये देखो इसको अगर मैं डायरेक्शनल कोसाइन में रिप्रेजेंट करूँ तो क्या होगा आपके पास, वो होगा cos pi minus alpha is equals to minus cos alpha, cos pi minus beta is equals to minus cos beta और कॉस पाई माइनस, अ, जो है gamma is equals to minus cos gamma. तो इतनी बात आपने हो चुकी थी। इसके आगे भी कुछ पढ़ा था वो भी देख लेते हैं। इसके बाद था कि अगर हमारे पास क्या है, when a line does not pass through the origin, जब कोई लाइन, ठीक है, क्या नहीं कर रही है, पास थ्रू ओरिजिन नहीं करती है, तो हमें उसके डायरेक्शनल कोसाइन कैसे निकालना है। तो ये पता है ये वो लाइन है जो कि क्या कर रही है, अदर देन ओरिजिन, ओरिजिन तो ये है आपके पास, है ना, और अदर देन ओरिजिन से जब पास कर रही है तो उसके डायरेक्शनल कोसाइन क्या कर रहे हैं। तो हमने क्या कहा था, एक हम लाइन मान के चल रहे हैं ओरिजिन से पास कर रही है, और हमने कहा था ये एल वन जो है वो एल टू के क्या है, वो उसके पैरेलल है, और अगर पैरेलल होती है कभी भी दो लाइन तो हम क्या कहेंगे, directional cosine of L one is equals to directional cosine of L two, ठीक है। इतनी बात भी हो गई थी अपनी। इसके आगे हमने पढ़ा था एक इंपॉर्टेंट रिजल्ट्स, वो क्या था आपके पास कि sum of the square of directional cosine of the given line L, ठीक है, क्या होगा, इज वन। मतलब क्या है, देखिए अभी मैंने आपको बताया था कि हमारे पास जो है डायरेक्शनल कोसाइन कौन से हुआ करते थे, ये थे आपके पास कॉस अल्फा, कॉस बीटा और कॉस गामा, और इन्हीं को हमने एल, एम और एन से रिप्रेजेंट किया था, ठीक है। तो इसका मतलब कि ये जो आपके पास है, अगर हम क्या करते हैं डायरेक्शनल कोसाइन का स्क्वायर करते हैं, उनका सम करते हैं, ठीक है, तो वो किसके बराबर आएगा, उसका रिजल्ट वन के बराबर आएगा, ठीक है। ये बात भी हमारी हो गई थी। आगे देख लेते हैं और क्या पढ़ा था हमने। देखिए इसके बाद इसके बाद हमने देखा था, एक मिनट, इसके बाद हमने देखा था that is relation between directional cosine and direction ratio. हमें पता है direction cosine direction ratio, ratio बताया था आपको जिसमें ए बी और सी से रिप्रेजेंट करते हैं रेशियो को, ठीक है। तो अगर इनके बीच का रिलेशन होगा तो वो क्या होगा, देखिए एल एम और एन, अभी मैंने आपको बता दी क्या होते हैं, डायरेक्शनल कोसाइन को डिनो-, डिनोट करने के लिए रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है, यूज करते हैं। तो अब यहाँ पर जो है ये एल किसके बराबर होगा, that is equals to A divided by under root of A का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर प्लस सी का स्क्वायर। इसी तरह से M equals to B divided by under root of A का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर प्लस सी का स्क्वायर। इसी तरह से एन इक्वल्स टू जो है C divided by under root of A का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर प्लस सी का स्क्वायर। तो ये क्या है आपके पास, जब आपको relation between direction cosine and direction ratio निकालना होगा किसी लाइन का, तब आपने इस तरह से यूज करना है, ठीक है। नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट हमने पढ़ा था अपना कि अगर, हम्म, अगर आपके पास क्या है, find to formula, sorry formula to find direction cosine, ये जो डीसी है वो डायरेक्शन कोसाइन है, passing through the two point, ठीक है। कि हमें क्या करना है, एक फॉर्मूला कैलकुलेट करना है या पता करना है, अगर कोई एक लाइन है वो क्या करे, टू पॉइंट से पास करती है। तो ये लाइन है, देख रहे हो टू पॉइंट कौन सी, एक ए है और एक ये बी है, ठीक है, इन दो पॉइंट से पास कर रही है। अब इसके डायरेक्शन कोसाइन अगर आपको निकालने तो आप कौन सा फॉर्मूला यूज करोगे, आप ये यूज करोगे, दिख रहा है cos alpha is equals to, अभी मैंने बताया था कॉस अल्फा को कैसे रिप्रेजेंट कर दिया जाता है, एल, और उसको हम क्या लिखेंगे, X two minus of X one divided by under root of X, X two minus of X one का whole square plus Y two minus Y one का whole square plus Z two minus Z one का होल स्क्वायर, ठीक है। इसी तरह से आप क्या करोगे, कॉस बीटा का भी निकाल लोगे, ठीक है। तो वो क्या होगा, Y two minus Y one divided by under root of X का square, sorry X two minus X one का whole square, Y two minus Y one का whole square, Z two minus Z one का होल स्क्वायर। क्लियर हुआ। इसी तरह से आप कॉस गामा का भी निकालोगे तो वो क्या हो जाएगा, Z minus Z two minus of Z one, उसके बाद X two minus of X one का whole square plus Y two minus of Y one का whole square plus Z two minus Z one का होल स्क्वायर और उसका अंडर रूट। क्लियर हो गया। तो ये चीज़ मैंने आपको पढ़ा चुकी थी। आगे देखते हैं, आगे अपने पास था कि अगर इसी की मतलब इसी के मतलब ये है कि अगर मैं इसकी बात करूँ, यही ऐसी कोई लाइन जो कि क्या कर रही थी, देखिए ऐसी कोई लाइन जो क्या कर रही थी, टू पॉइंट से पास कर रही थी, तो उसके डायरेक्शन अगर कोसाइन निकालना है तो, तो हमें ये फॉर्मूला अप्लाई करना है, ठीक है। लेकिन अगर इ-, ऐसी कोई लाइन जो टू पॉइंट से पास करती है और उसके आपको डायरेक्शन रेशियो निकालनी, क्या निकालनी है आपको, डायरेक्शन रेशियो, तो वो क्या है, दो पॉइंट्स क्या है, X one Y one Z one और X two Y two Z two, तो डायरेक्शन कोसाइन उसके ये आएंगे, मतलब X two minus of X one dot Y two minus of Y one dot मतलब multiply Z two minus of Z one, या इसी को हम क्या लिख सकते हैं, ये भी लिख सकते हैं, मतलब X one minus of X two, Y two minus of, sorry Y one minus of, यहाँ पे वाई टू आना चाहिए था, और इसके बाद Z one minus of Z two, ठीक है। तो इतनी बात भी हमारी हो चुकी थी। अब इसके बाद जो हमें पढ़ना है वो क्या आपके पास है, vector equation of a line passing through origin, sorry passing through a fix point, एक मिनट, हाँ, vector equation of a line passing through a fix point A and parallel to vector जो है गिवन वेक्टर एम, ठीक है, एम वेक्टर के क्या है वो पैरेलल है। तो ऐसी, तो इससे आपको फिगर से भी ज़्यादा क्लियर हो जाएगा। देखिए ये अभी मैंने क्या बोला कि हमें क्या निकालना है, एक लाइन की वेक्टर इक्वेशन निकालनी है, ठीक है। वो क्या कर रही है, एक पॉइंट जो है किसी ए पॉइंट से पास करती है और पैरेलल किसके है, वहाँ पे एम लिखा था ना, यहाँ पे मैंने बी ले लिया है, ठीक है, इसमें कोई इशू नहीं आना चाहिए, ठीक है। इसमें हम क्या ले सकते हैं, बी ले सकते हैं, तो ये बी ले लिया है, ठीक है। तो इस केस में आपकी जो वेक्टर इक्वेशन होगी वो क्या होगी, आर जो है vector equals to A vector plus lambda time of B vector, clear हुआ। और इसी की, इसी उस लाइन की जो कि एक पॉइंट ए से पास करती है, पैरेलल किसके है, बी के, बी वेक्टर के, तो हम ये कहेंगे उसकी कार्टेशियन इक्वेशन क्या होगी, इसकी कार्टेशियन इक्वेशन होगी x minus of x one y minus sorry x minus of x one divided by A equals to y minus of y one divided by B equals to z minus of z one upon में सी। तो ये आपकी क्या होगी, उसकी कार्टेशियन इक्वेशन हो जाएगी उस लाइन की जो क्या कर रही है, ए पॉइंट से पास करती है, पैरेलल किससे होगी, बी वेक्टर से। आई होप इतनी बात समझ में आ गई होगी, ठीक है। नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट आपके पास जो है, हाँ, नेक्स्ट आपके पास एक रिजल्ट है, वो मतलब एक नोट है, आपको याद रखना है। क्या है, अगर इफ बी वेक्टर अगर हमारे पास क्या है, A I vector plus B J vector plus C K vector होता है, तो उसमें ये ए बी और सी क्या होंगे, अपने डायरेक्शनल रेशो होंगे, ये याद रखना, ठीक है, उस लाइन के। और इसका उल्टा हम क्या कह सकते हैं, अगर कभी ए बी सी जो है वो डायरेक्शनल रेशो होती है तो वो लाइन को हम क्या कंसिडर करेंगे, उसे पैरेलल कंसिडर करेंगे। क्या करेंगे, पैरेलल। क्लियर हो गया, इतनी बात समझ में आ गई है, ये चीज़ याद रहे। इसके साथ साथ अगर मान लीजिए, ठीक है, अगर हमारे पास एल एम और एन जो है वो क्या है, आर डायरेक्शन कोसाइन है of a line, then the equation जो कार्टेशियन इक्वेशन होगी वो क्या होगी हमारे पास, वो हो जाएगी x minus of x one upon L, y minus of y one upon B M और z minus of z one upon N. I hope इतनी चीज़ें आपको समझ में आ गई होंगी, ठीक है। आगे देख लेते हैं। अब आगे जो आपके पास है वो क्या है, देखिए अगर हमें क्या लगा है, angle between the two lines, ठीक है, दो लाइंस के बीच का एंगल निकालना है। कौन सी दो लाइंस, देखिए एक ये एल वन है और ये एल टू है और इसके बीच में क्या दिख रहा है आपको, अल्फा, ठीक, सॉरी थीटा। तो ये थीटा क्या है, वो एंगल है, ठीक है। और इस एंगल को निकालने के लिए आपको जो फॉर्मूला अप्लाई करना है वो क्या रहेगा, cos theta is equals to modulus of A one into A two plus B one into B two plus C one into C two, ठीक है। अंडर रूट में ये हो जाएगा ए का स्क्वायर प्लस बी का, सॉरी ए वन का स्क्वायर प्लस बी वन का स्क्वायर प्लस सी जो है वन का स्क्वायर, ठीक है, और का अंडर रूट। इसी तरह से ए टू का स्क्वायर बी टू का स्क्वायर प्लस सी टू का स्क्वायर का अंडर रूट। क्लियर हो गया। तो ये चीज़ आपको याद रखनी जब आपको क्या निकालना है, angle between the two जो है लाइंस निकालना, ठीक है। तब आप ये फॉर्मूला लगाओगे। लेकिन एक बात आपको पता होगा, जो हमारा आपने एक रिजल्ट पढ़ा होगा that is sine square theta plus cos square theta किसके बराबर होता था, वन के बराबर, है ना। अच्छा, अगर यही मैं साइन यहाँ छोड़ दूँ, अगर मान लीजिए लेफ्ट अपने लेफ्ट हैंड साइड में, तो मेरा क्या हो जाएगा, हमारे पास आएगा that is sine square theta is equals to one minus of cos square theta आएगा, और ये मैं स्क्वायर हटा के इसके ऊपर अंडर रूट भी चढ़ा सकती हूँ, तो ये रिजल्ट वो बनाया है। क्लियर हुआ ये कैसे आया आपके पास, ठीक है। तो ये मैंने क्या किया, वहां से रिजल्ट बना दिया है ऑटोमेटिकली। तो ये साइन थीटा किसके बराबर हो सकता है, equals to under root of one minus of cos square theta के बराबर हो सकता है, ठीक है। अच्छा, अब यहाँ पे देखिए ये साइन थीटा जो है वो उसकी वैल्यू क्या आएगी, ये अब ये कैसे आई है, देखिए यहाँ पे मेरे पास कॉस थीटा की वैल्यू मेरे पास थी, उसको मैंने क्या किया यहाँ पे रख दिया है, और इनको पूरा फिर जो अंदर आया ना उसको सिंप्लीफाई करने के बाद आपको साइन थीटा की वैल्यू क्या मिलेगी, ये मिलेगी। तो इसे एज it is आपको याद रखने के साइन थीटा किसके बराबर होगा, इसके बराबर, ठीक है। तो देखिए क्या होगा, अंडर रूट ऑफ आपके पास क्या होगा, A one B two minus A two minus B one, sorry यहाँ पे डॉट आना चाहिए, बी वन और होल स्क्वायर प्लस ये हो जाएगा आपका बी वन सी टू और minus B two C A one का whole square plus C one A two minus C two A one का होल स्क्वायर डिवाइडेड बाय ये हो जाएगा ए का ए वन का होल ए वन का स्क्वायर प्लस बी वन का स्क्वायर प्लस सी वन का स्क्वायर। इस तरह से ये होगा ए टू का स्क्वायर प्लस बी टू का स्क्वायर प्लस सी टू का स्क्वायर, ठीक है। तो ये आपकी साइन थीटा की वैल्यू होगी, ठीक है। I hope समझ में आ गया होगा इतनी बात। नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट आपके पास कुछ जो है वो है कंडीशन, वो याद रखनी है कि कंडीशन ऑफ परपेंडिकुलरिटी क्या होती है कि अगर दो लाइन वो जो मैंने बताया वो क्या है, परपेंडिकुलर है, मतलब ये देखिए ये एक लाइन है और ये एक लाइन है और आपस देख में देख रहे होगे ये 90 डिग्री का एंगल बना रही है, तो दो लाइंस क्या है, परपेंडिकुलर है, तो उस टाइम पे थीटा क्या होगा 90 डिग्री, लेकिन कॉस, अब हम देखिए कॉस थीटा की जगह पे क्या लिखेंगे, कॉस 90 डिग्री, और कॉस 90 कितना होता है जीरो, आपको पता होगा। ये देखिए साइन साइन कॉस कॉस, तो कॉस हमेशा जो है 90 पे कितना रहता है जीरो, ठीक है। तो ये हो गया है। तो उस टाइम पे आप एक चीज याद रखोगे कि जब भी कभी क्या होगा दो लाइंस परपेंडिकुलर होंगी तो उनके बीच का रिजल्ट क्या आएगा, ये याद रख लेना रिजल्ट है A one dot A two plus B one dot B two plus C one dot C two equals to किसके बराबर लेंगे, जीरो। देखो ये भी बता देती हूँ कैसे आया। देखो गाइस अभी मैंने आपको बताया कि जो है, एक मिनट, ये ये देख रहे हो आप इसको, अब आप इसको देखिए तो ये आपके पास है, ठीक है, कॉस थीटा, और कॉस थीटा की वैल्यू में क्या लेके चल रही हूँ, जीरो, क्योंकि कॉस नाइन्टी जीरो होता है। अगर जीरो होगा तो ये ध्यान से देखिए ये सारा रिजल्ट जो है इसके साथ मल्टीप्लाई होगा, और अगर ये मल्टीप्लाई होगा तो ये क्या हो जाएगा जीरो, तो बचेगा क्या, सिर्फ यही तो बचेगा, और यही किसके बराबर होने वाला है जीरो। तो यही चीज़ मैंने अभी आपको बताई है, ठीक है, यही चीज़ पढ़ी ना हमने, ये देखिए समझ में आ गया कैसे आया आपके पास। अब नेक्स्ट देख लेते हैं। देखिए नेक्स्ट आपके पास जो है वो याद रखना, अभी हमने पढ़ा था कि दो लाइन जब हमारी परपेंडिकुलर होती है, लेकिन अगर दो लाइन आपकी पैरेलल होती तब क्या करना है। देखिए थीटा इक्वल्स टू क्या होगा, जीरो डिग्री, और साइन थीटा क्या होगा आपका, जीरो डिग्री। तो ये कंडीशन याद रखनी परपेंडिकुलर के लिए, सॉरी पैरेलल के लिए। देखिए ये दो लाइन दिख रही है, ये एल वन और एल टू, ये आपस में क्या है, पैरेलल है, ठीक है। तो आप याद रखना ए वन ओवर में A two is equals to B one over में B two equals to C one over में सी टू, ये रिजल्ट आपको याद रखना है, ठीक है। अच्छा इसके बाद ये आगे देख लेते हैं। देखिए अब अगर ऐसा होता है कि कॉस थीटा जो है वो उस किसके बराबर है, इसके बराबर है, और इसको अगर हम सॉल्व करते हैं मतलब L one into L two plus B M one into M two plus N one into N two, अगर इसे सॉल्व करके आपका जो है नेगेटिव रिजल्ट आएगा, ये नेगेटिव है, ठीक है, याद रखिएगा, नेगेटिव रिजल्ट आए तो हम इसे ऑब्ट्यूस जो है एंगल मानेंगे, ठीक है, ऑब्ट्यूस थीटा मान लेंगे। क्लियर हो गया। इसी तरह से अगर ये कॉस थीटा पूरा सॉल्व करने के बाद अगर पॉजिटिव रिजल्ट दे तो इसे हम एक्यूट मानेंगे। क्लियर हुआ? एक्यूट कब मानना है आपने, ऑब्ट्यूस कब थीटा मानना है, ठीक है। नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट आपके पास है क्वेश्चन वन। अब हमने जितने पढ़ा अभी कॉन्सेप्ट का, इस कॉन्सेप्ट भी बहुत सारा है, लेकिन मैंने सोचा है कि जो कॉन्सेप्ट किए उससे पहले क्वेश्चन उसके रिलेटेड कर देते, नहीं तो आपको पता नहीं चलेगा कि कैसे उनको अप्लाई करने हैं, और फिर एक टाइम पे अगर सारे इकट्ठे करेंगे तो आपको प्रॉब्लम भी आ सकती है। तो अभी क्वेश्चन देख लेते हैं थोड़े से। देखिए क्वेश्चन वन क्या है, कैन अ डायरेक्टेड लाइन जो है have directed angle this this this, तो वो बोलता है 45 डिग्री, 60 डिग्री और 120 डिग्री। क्या डायरेक्टेड लाइन के ये डायरेक्टेड एंगल्स हो सकते हैं, ये पूछा हुआ है। तो देखिए कैसा है, पहली बात तो है अगर ये डायरेक्टेड एंगल है तो इसके कोसाइन हो सकते हैं, बिल्कुल हो सकते हैं। वो क्या होंगे, एल जो है कॉस 45 डिग्री ले लेंगे और कॉस 45 डिग्री अपनी कितनी होती है, वन ओवर में अंडर रूट टू, ठीक है। इस तरह से एम जो है वो कॉस 60 डिग्री होती है और कॉस 60 डिग्री की वैल्यू कितनी होगी, दैट इज वन बाय टू। इस तरह से एन जो होगा वो कॉस 120 डिग्री, मैंने आपको बताया था एल एम और जो एन है वो हमारे क्या है, डायरेक्शनल कोसाइन है, इसलिए मैंने इन्हें एल एम एन ले ले रही हूँ। क्लियर हो रहा है। अच्छा अब ये 120 डिग्री पर क्योंकि हमारे पास 120 डिग्री की वैल्यू नहीं होती है तो हम क्या लिख सकते हैं इसको, हम ऐसा भी तो लिख सकते हैं, ये देखिए cos 180 degree minus 60 degree, तो अब अगर इसे सॉल्व करोगे तो क्या आएगा आपके पास, दैट इज कॉस्ट जो है, ठीक है। अब आपके पास माइनस कॉस 60 डिग्री आएगा और कॉस 60 डिग्री की वैल्यू अभी देखो वन बाय टू लिखे, लेकिन क्योंकि यहाँ नेगेटिव की है तो ये हो जाएगी आपके पास माइनस वन बाय टू, ठीक है। क्लियर हो गया आपको। ये देखिए ये minus one sixty, sorry minus sixty degree है, ठीक है। नेक्स्ट देख लेते हैं। अब आप देखिए अब हमने क्या करना है, अब हमें एक रिजल्ट मैंने आपको पहले भी बताया था, दैट इज एल का स्क्वायर प्लस एम का स्क्वायर प्लस एन का स्क्वायर किसके बराबर होता है, वन के बराबर। अगर मैं ये सारे के सारे, अभी मेरे को एल भी पता है, एम भी पता है और एन भी पता है, ठीक है, तो अगर मैं इनको इनको सॉल्व करती हूँ, ठीक है, और इनको सॉल्व करने के बाद मेरा रिजल्ट वन आ रहा है। देखिए मैंने क्या किया, एल का एल की वैल्यू कितनी आ रही थी, वन बाय टू, अभी दिखा देती हूँ आपको मैं, देखिए एक मिनट कहाँ चला गया, एक मिनट, हाँ ये था ना अपने पास, देखिए अब ये देखिए यहाँ पे कि अब आपके पास ये मैंने इसको सबको प्लस कर दिया वन बाय टू का, वन बाय टू क्योंकि one by under root two था, इसी तरह से आपके पास क्या है वन बाय फोर है और इसी तरह से आपके पास क्या है वन बाय टू, ठीक है। और इनको सबको अगर हम प्लस करते हैं तो आप देखोगे आपके पास क्या आ जाएगा, तो ये आपके पास, एक मिनट गाइस यहाँ पे एक मिस्टेक हुई है, वो क्या है आपको मैं बता देती हूँ। देखिए यहाँ पे एक्चुअल में वन बाय फोर होना चाहिए था, ठीक है, तो ये गलती से लिख गया होगा पर आप करेक्ट कर लीजिएगा, ठीक है। तो अगर इसका पूरे का एलसीएम लोगे तो किसके बराबर आएगा, वन के बराबर आएगा, ठीक है। अच्छा, a line can have the directional, sorry, a line can have the given angle directional angle, ठीक है, क्योंकि उसका रिजल्ट किसके बराबर आ रहा है पूरा सॉल्व करने के बाद वन के बराबर आ रहा है, ठीक है। अच्छा नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन टू है, a line makes angle of 90 degree, 60 degree, 30 degree with the coordinate axis, find the D X मतलब डी सी, डी सी मतलब डायरेक्शन कोसाइन निकाल लें। अब एंगल जो फॉर्म हो रहे हैं वो क्या क्या है आपके पास, दैट इज 90 डिग्री और 60 डिग्री और 30 डिग्री। अब फिर से हम एल एम एन लेंगे और उससे हमें क्या निकल जाएगा, डायरेक्शनल कोसाइन निकल जाएगा, ठीक है। डायरेक्शनल कोसाइन निकालने के बाद अब देखोगे एल ये कितना आ जाएगा, एम की वैल्यू कितनी आ जाएगी, वन बाय जो है कॉस सिक्सटी डिग्री और वन बाय टू, ठीक है। इसी तरह से एन जो है आपके पास क्या आ जाएगा, cos thirty degree that is under root two by sorry three by two. इसे डायरेक्शन कोसाइन आपके पास क्या आ गया, zero, one by two, one by three. बस कुछ नहीं किया हमने, उनमें वैल्यू डाल दी है। जैसे यहाँ पे आपके पास आ गया था ना कॉस जो है नाइन्टी डिग्री, एक नाइन्टी डिग्री ले लिया, एक आप कॉस सिक्सटी डिग्री ले लोगे, एक कॉस थर्टी डिग्री ले लोगे और उसके करस्पॉन्डिंग जो ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो में हमारे पास वैल्यूज होती हैं उनको ले लोगे, तो वही आपकी क्या हो जाएगी, डायरेक्शनल कोसाइन हो जाएगी, ठीक है। आई होप समझ में आ गया होगा। जैसे अभी यहाँ पे तीन लिए भी हैं, ये दिख रहा है ये, ठीक है। इसी जैसे नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्ड। अब क्वेश्चन नंबर थर्ड क्या है आपके पास, देखिए क्वेश्चन नंबर थर्ड कहता है, अच्छा वो देखिए, find the direction cosine of X Y Z axis, ठीक है। हमें क्या डायरेक्शन कोसाइन निकालना है, किसका, एक्स का, वाई का, जेड एक्सिस का। अब सॉल्यूशन देखिए क्या करना है। देखिए एक बात याद रखिए, हम, हमारे पास जो है वो कैसा होगा, कुछ ऐसा होगा, एक आपके पास यहाँ पे जेड होगा, यहाँ पे आपके, सॉरी ये इरेज कर देती हूँ, एक मिनट, थोड़ा गलत फिगर बन गया था, ठीक है। जैसे मान लीजिए आपके पास ऐसे रहेगा, है ना, तो यहाँ पे आपके पास क्या आएगा, यहाँ पे आपके पास आएगा दैट इज वाई, सॉरी यहाँ पे आएगा जेड और यहाँ पे क्या आ जाएगा, एक्स आ जाएगा, ठीक है। तो अब हमारे पास क्या है, जब एक्स एक्सिस पे बनेगा, ठीक है, एक्स एक्सिस पे एंगल जब बनेगा तो वो कितना होगा आपके पास, वो हो जाएगा आपके पास that is ninety, sorry zero degree, क्या होगा, जीरो डिग्री। और बाकी दो पे क्या रहेगा, नाइन्टी डिग्री, बाकी दो पे क्या रहेगा, नाइन्टी डिग्री। मतलब क्या है, देखिए ना, जो एंगल एक्स एक्सिस से बनेंगे, तो अगर एक्स एक्सिस पे बनेगा तो वो जीरो होगा, बट बाकी दो क्या हो जाएंगे, नाइन्टी नाइन्टी हो जाएंगे, ठीक है, समझ में आ रहा है। तो इस हिसाब से अगर मैं कॉस जीरो लेती हूँ तो क्या आने वाला है, कॉस जीरो वन होता है, कॉस नाइन्टी डिग्री लूंगी तो क्या आ जाएगा, दैट इज जीरो, फिर से कॉस नाइन्टी लूंगी तो क्या होगा, जीरो। मतलब एक्स एक्सिस से बनने वाले एंगल्स क्या होंगे, one comma zero comma zero, ठीक है। अब नेक्स्ट देख लेते हैं जो, अच्छा इसके बाद दूसरा देखिए, जो अगर मैं वाई एक्सिस से लूंगी तो फिर क्या होगा, देखिए इसी तरह से डायरेक्शन कोसाइन में वाई एक्सिस पे क्या होगा, जो है वो तो जीरो होगा, ठीक है, अगर जीरो होगा जो वाई एक्सिस से एंगल बनेगा, तो अगर कॉस जो है जीरो होगा वो क्या हो जाएगा वन, तो वाई एक्सिस पे वन होने वाला है, बाकी दो पे क्या हो जाएगा जीरो, क्यों, क्योंकि बाकी दो पे नाइन्टी डिग्री का एंगल बनेगा। क्लियर हुआ। इस तरह से डायरेक्शन कोसाइन जो जेड एक्सिस से बनेगा तो वो तो जीरो, वो तो जीरो, सॉरी हाँ जीरो होने वाला है, और अगर जीरो होगा तो वो क्या हो जाएगा जो है वन, तो हमारे पास जो है वो जेड एक्सिस पे तो वन बनेगा, लेकिन एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस पे क्या हो जाएंगे जीरो और जीरो, क्यों, क्योंकि दोनों में 90 डिग्री एंगल बन रहे हैं, मतलब एक्स पे भी और वाई पे भी। क्लियर हो गया। अच्छा, अब नेक्स्ट अपने पास जो है क्वेश्चन नंबर फोर है। क्वेश्चन नंबर फोर क्या कहता है, find the directional cosine of a line which makes angle which make equal angle with the axis, how many angles are there, how many lines are there. देखिए क्या बोला हुआ है कि एक डायरेक्शनल कोसाइन हमें एक लाइन की निकालनी है जो क्या कर रही है, इक्वल एंगल फॉर्म करती है। क्या करती है, इक्वल एंगल फॉर्म करती है, ठीक है, सारे सब कुछ से समझ में आ रहा है, सबसे क्या कर रही है, इक्वल एंगल बना रही है, ठीक है। तो सबसे पहली बात, अगर इक्वल एंगल बना रही है तो इसका मतलब हम एक ही एंगल ले लेंगे, वो ले लेंगे अल्फा, ठीक है। अगर अल्फा ले लेंगे तो अब देखिए यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे cos alpha cos alpha cos alpha, क्योंकि एंगल तो बराबर बन रहे हैं, ठीक है। अच्छा, ये रिजल्ट मैंने अभी आपको बताया था कि सम ऑफ स्क्वायर ऑफ जो है डायरेक्शनल कोसाइन किसके बराबर आता है, वन के बराबर, हमने पीछे जो कॉन्सेप्ट किया था तब बताया था आपको। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, कॉस जो है अल्फा कॉस स्क्वायर अल्फा, यहाँ पे भी कॉस स्क्वायर अल्फा, यहाँ पे भी cos square alpha equals to क्या हो गया, वन। क्लियर हो गया, ये कैसे आया। अच्छा, अब यहाँ पे देखिए ध्यान से कि अब हमारे पास क्या आ जाएगा, तो इन तीनों को प्लस प्लस करोगे तो क्या आएगा, three cos square alpha equals to one. तो अब देखिए यहाँ पे ये जो थ्री है वो डिनोमिनेटर में चला गया, तो क्या हो गया वन ओवर जो है थ्री, ठीक है, और ये हो जाएगा प्लस माइनस का वन बाय जो है रूट थ्री। तो अब ध्यान से देखिएगा इस, अब आपके पास क्या आ रहा है, देखिए आपके पास तीन पॉसिबिलिटी है, एक आपका या तो plus minus under one by under root three, ये देखिए ये एक अल्फा एक बीटा और एक गामा, जैसे आपने बताया था मैंने आपको कॉस अल्फा, या फिर आप कह सकते हैं एल एम और एन जो निकालते, तो वो तीन पॉइंट निकल गए, क्योंकि तीनों के एंगल इक्वल थे, तीनों से जो लाइन थी वो क्या कर रही थी, एंगल सेम बना रही थी, ठीक है ना, तो इसलिए हमने क्या ले लिया है, तीनों को इक्वल ले लिया। क्लियर हो गया। अच्छा, अब इसके बाद देखिए, अब एक क्वेश्चन उसी में एक पार्ट उसने ये भी पूछा था कि बताइए कितने डिफरेंट जो है लाइन्स बनेंगी, डिस्टिंक्ट लाइन। तो देखिए हमारी पॉसिबिलिटी है कि इन तीनों के हो सकते हैं साइन पॉजिटिव पॉजिटिव हो, या हो सकता है इसका पॉजिटिव हो, इसका पॉजिटिव हो, इसका नेगेटिव हो, तो ये ये पॉसिबिलिटी है। हो सकता है इसका पॉजिटिव इसका पॉजिटिव हो, इसका नेगेटिव हो, और हो सकता है कि इसका नेगेटिव हो, इसका नेगेटिव हो, इसका पॉजिटिव हो। तो ये चार पॉसिबिलिटी है डिस्टिंक्ट, बाकी जो है वे वो डिस्टिंक्ट नहीं रहेंगी। तो ठीक है, तो ये आपके पास क्या है, चार डिस्टिंक्ट पॉसिबिलिटी है, तो इसलिए चार हमारे पास क्या हो जाएंगे, लाइंस बनेंगी। क्लियर हुआ। इस तरह से आपको पता करना है जब आपको क्या है लाइंस पता करनी है, ठीक है। तो I hope ये क्वेश्चन समझ में आया होगा और अच्छा क्वेश्चन है ये, इसमें ये जो सेकंड पार्ट है, ठीक है। तो हम नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट आपके पास है लास्ट क्वेश्चन है गाइज ये हमारा। देखिए क्वेश्चन नंबर फाइव क्या है, if a line has directional ratio, अगर एक लाइन जो है उसकी डायरेक्शनल रेशो है वो क्या है टू Minus one comma minus two, determine the direction ratio. अगर कभी आपको डायरेक्शन रेशियो निकालने को कहा जाए और डायरेक्शन सॉरी डायरेक्शन कोसाइन निकालने को कहा जाए और डायरेक्शन रेशियो दे रखी हो तो बिल्कुल परेशान नहीं होना। देखिए क्या करना है, सिर्फ अंडर रूट करना है और इन जो डायरेक्शन रेशियो दिए ना उनका स्क्वायर का सम कर देना। तो ये कर दिया आपने, ठीक है। अच्छा अब ये देखिए ये टू का क्या हो गया फोर, वन का क्या हो गया वन और टू का क्या हो गया फोर, तो ये हो गया आपके पास। इससे क्या आ गया आपके पास अंडर रूट नाइन, तो आंसर कितना आ गया थ्री। अब आपको सिंपल सा क्या करना है, सबको जो कि आपके डायरेक्शनल रेशियो दे रखी थी उनसे क्या करना है, इसको डिवाइड कर देना। तो ये देखिए ये टू था, टू से मैंने थ्री को डिवाइड किया, इसी तरह से ये माइनस वन था, ये माइनस वन बाय थ्री कर दिया, इसी तरह से माइनस टू था तो माइनस टू बाय थ्री कर दिया। तो इस तरह से आपको क्या करनी है, डायरेक्शनल कोसाइन निकालने हैं। तो आई होप आपको जितना समझाया आज मैंने वो समझ में आया होगा। गाइस अगर ये वीडियोस आपको अच्छी लग रही हैं तो आप प्लीज़ इन्हें लाइक करिए, लाइक करना भूल जाते हैं मुझे लगता है वीडियो देखने के बाद, और वीडियो पूरी देखिए, ठीक है। और इसके साथ साथ जितना हो सके आपसे तो शेयर करिए ताकि मेरे जल्दी से जल्दी सब्सक्राइबर जो है मेरा हज़ार मुझे क्रॉस करना है ताकि मैं आपको जो है ऑनलाइन क्लासेस भी प्रोवाइड कर सकूँ। तो थैंक यू टू ऑल।